एक ज़ोरदार अंगड़ाई लेता वरियाम उसकी बात पर ठहर गया, आंखों में अजनबा था। वो जिंदा है, जीनिया ने दोहराया। वो जर्द बल्ब उसकी आंखों में चुभ रहा था, उसके दिमाग पे असर कर रहा था। उसकी आंखें अजीब थीं, चेहरे पे कुछ था जैसे कलम बंद नहीं किया जा सकता था।
मैं इसे तुम्हारा दिमागी आर्जा समझूं या अपने शोहर से मोहब्बत?
ऑब्जर्वेशन, यक लफ्ज़ी तहसीन। मैं आईनी शाहिद हूँ, इसे आंखों का देखा हाल समझो। मेरे शोहर को गोलियां लगे हुए छः घंटे हो गए हैं। तुम्हें लगता है मैं अब भी जज्बात से काम ले रही हूँ? वरियाम टांग पे टांग रखे हुए मुस्कुराया।
तुम तो कोई तकल्लुफ़ भी नहीं रख रही, तुम्हारे साथ मज़ा आने वाला है।
वो पुरजोश हुआ। या तो वो दिखावा कर रहा था, या उसे अपनी जॉब वाकई बहुत पसंद थी, या फिर वो कोई संगी था।
लेकिन क्या है कि मैं किसी किस्म की बकवास के बजाय सच सुनना चाहता हूँ। क्यों मारा?
ये बल्ब हटाओ, मैं इसके बगैर भी तुमसे बात कर सकती हूँ और बहुत अच्छे से कर सकती हूँ। छः घंटे पहले वाली सीनिया आके मुख्तलिफ थी और ये इस वक्त यहाँ बैठी हुई लड़की मुख्तलिफ। अंदर से दिल लर्ज़ रहा था, मगर बाहर हमेशा की तरह हिफाजती दीवार बना गई थी।
सदमा गहरा है, शायद तुम्हें गुमान हुआ है कि मैं मेहदी हूँ। इतने फेवर्स वही दे सकता था बेचारा।
वो तासुब से कहने लगा।
अमीर था, हैंडसम था, प्यार व्यार भी करता ही होगा, फिर क्यों मारा?
वो जिंदा है।
और मैं प्रिंस चार्ल्स हूँ।
वरियाम बिगड़ कर बोला।
कोई भी बात साबित करने के लिए सबूत चाहिए होते हैं। मेरे पास उसकी लाश है, तुम्हारे पास क्या है?
इस बल्ब को हटाओ, मेरी आंखें दुख रही हैं। वो उसकी बात के जवाब में यही बोली।
अपने बाप को बुलाओ, वो हटा देगा, मुझे तो इसकी आदत है।
जीनिया अपनी जगह से उठी, हथकड़ी वाले हाथों से उससे एक मुक्का बनाकर बल्ब पे मारा। वो टूट कर खिरची खिरची हुआ। उसकी दाईं तरफ खड़ी लेडी एहलकार आगे आई और उसे बालों से पकड़कर तीन से चार थप्पड़ रसीद दिए। वो चुप रही, आंखों को सुकून मिला था वो अलग।
एक तो माशके करती हो, फिर कत्ल की प्लान बनाती है, और फिर थाने को बाप की जागीर समझ लेते हो तुम लोग।
वो उसके बाल खींच रही थी। उसी तरह उसके बालों से पकड़कर उसका सर मेज़ पे मार दी कि वरियाम ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। उससे एक आखिरी थप्पड़ उसके चेहरे पे मारा और पीछे हट गई। वरियाम बगैर किसी तासुर के उसे देखता रहा। जीनिया के चेहरे पे थप्पड़ों के निशान बन गए थे। गर्दन के ज़ख्म अलग और बाजू के झुलसने की तकलीफ़ अलग। ना चाहते हुए भी बेबसी और दर्द के मारे उसकी आंखें बहने लगी। दर्द उसे सिसकियाँ लेने पर मजबूर कर रहा था। उसके सामने बैठे अफसर ने पानी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया। जीनिया ने लर्ज़ते हाथों से गिलास लिया और खटाखट सारा पानी पी गई। वरियाम अब नरम नज़रों से उसे देख रहा था। वो वही आम सहमी हुई लड़की थी। दीवारें टूट रही थीं।
तुम जानती हो बाहर क्या हो रहा है? इस थाने के बाहर मेहदी गंभीर के फैंस हैं। वो सिर्फ इस इंतज़ार में है कि अगर तुम एक बार बाहर आओ तो वो सब तुम्हें जिंदा जला दें। वो तुमसे नफरत कर रहे हैं, लोग तुम पे गुस्सा हैं, हर चैनल पे तुम्हारा चेहरा है।
वो चेहरा हाथों में छुपाए बुलंद आवाज़ से रोने लगी। वो बहुत डर रही थी, बहुत ज़्यादा।
सोशल मीडिया पे लोग तुम्हारी किरदार कशी कर रहे हैं, तुम्हें मुख्तलिफ बुरे नामों से पुकार रहे हैं। कोई भी लड़की ऐसे नाम सुनकर भी गैरत से मर जाएगी और कोई भी भाई और बाप ये नहीं बर्दाश्त कर पाएगा। तुम्हारी गिरफ्तारी की वीडियो वायरल हो रही है, लोग उसके नीचे तुम्हारे लिए क्या क्या लिख रहे हैं जानती हो?
वो बोल रहा था और सीनिया बाकायदा हिचकियाँ ले रही थी। सारी बहादुरी, सारा जोश, सारा गुस्सा सब ख़त्म हो गया। तकलीफ़ बस तकलीफ़ थी जो उसके दिल को जकड़े हुए थी। खौफ सा खौफ था जिससे दिल में कुंडली मार ली थी।
इस वक्त अगर कोई तुम्हारी मदद कर सकता है तो वो सिर्फ तुम हो। मेरे साथ कोऑपरेट करो। जो मर गया है उसे।
वो नहीं मरा, तुम लोग क्यों नहीं समझते? वो दोनों हाथ जोर से मेज़ पर मारते हुए बेबसी से रोते हुए बोली। फिर आंखें साफ की, चेहरा साफ किया और आगे को हुई। मेरी बात एक बार गौर से सुनो। वो मुझसे कॉल पे बात कर रहा था। मेहदी तीसरी मंजिल पे था और मैं फ्लोर पे, जहाँ से मैं उसको देख सकती थी वहाँ से उसका चेहरा, माथा और गर्दन नज़र आ रही थी, उसका सीना नहीं। गोली उसके सीने पे आकर लगी। तीन फायर हुए, तीन गोलियां थीं। अब तुम समझे क्या हुआ था? वो तेज़ तेज़ बोलते रुकी। उसका बलूची लहजा ऐसा गालिब आया था कि वरियाम को उसकी ज़ुबान समझने में वाकई मुश्किल हुई, मगर उससे बात जारी रखने को कहा। उस पर राइफल से हमला किया गया है और यकीनन मैं ढाई सौ लोगों के दरमियान किसी राइफल के साथ नहीं जा सकती। उसके बाद वहाँ आग लगी थी, कैसे ये मुझे नहीं पता, मगर मैं अंदर की तरफ भाग रही थी। मैंने तीसरी मंजिल पे पहुँच कर देखा, ग्लास वॉल से वहाँ सब नज़र आ रहा था। किसी ने मेहदी को उठाया और उसे लंबे बैग में डाल दिया। कोई किसी इंसान के साथ इतना बुरा कैसे कर सकता है? उसके दिल में एक बार फिर टीसें उठी। वरियाम कहानी का फ्लो ख़राब होने पे बहुत बुरी तरह बदमज़ा हुआ। सीनियर ने चंद लम्हे लिए और दोबारा कहा, वो दो लोग थे, शायद एक औरत थी। मुझे बस ऐसा लगा। मैं वहाँ जाना चाहती थी, लेकिन किसी ने मेरे पीछे खड़े होकर मेरे सर पे भारी शय से मारा और मुझे नीचे गिरा दिया। उसके बाद मुझे नहीं पता था क्या हुआ है। कोई रेस्क्यू टीम का मेंबर था जो मुझे बाहर लाया। एक घड़ी कफलिंग से साबित नहीं हो जाता कि वो मेहदी है, वो मेहदी नहीं है। वो जहाँ भी है उसे हमारी ज़रूरत है। प्लीज़ उसे बचा ले, प्लीज़, वो बहुत मासूम है, उसका कोई कसूर नहीं। प्लीज़ कह से कहे उसके लिए कुछ करे। वरियाम पीछे को होकर आंखें सुखेड़े उसे गौर से देख रहा था। मेज़ पर रखे उसके हाथ कांप रहे थे। ऊपरी बाजू का हिस्सा जल गया था। उसकी आंखें सब के मारे सुर्ख पड़ रही थीं। वो बार बार दर्द की वजह से अपना बाजू ऊपर उठा लेती थी, शॉल दुरुस्त कर रही थी। हालांकि वली तो खुद को बहुत नेक मर्द समझता था। वो डरी हुई थी।
बेहद खौफजदा सहमी हुई।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट और डीएनए साबित कर देगा वो लाश किसकी है।
जो इंसान उसके अपने घर पे उसके मेहमान और उसकी बीवी के सामने खड़े होकर उसे तीन गोलियां मार सकता है, उसकी जगह कोई और लाश प्लांट कर सकता है। उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो रिपोर्ट से ही बदलवा सकता? उसके हाथ बहुत लंबे हैं।
क्या वही हाथ जो तुम्हारी गर्दन तक आए थे, उसके खिलाफ बयान दो।
उससे उकसाया। जीनिया नफ़ी में सर हिलाया। मैं नहीं जानती, ये तुम्हारा काम है, मालूम करवाओ।
तुम्हारी बात में भी तो लॉजिक नहीं है बीवी। तुमने खुद देखा उसे दिल में गोली लगी, तुमने देखा वो राइफल का शूट था, और फिर भी तुम्हें उम्मीद है कि वो जिंदा बच गया है। दिल में गोली लगने से कौन बच जाता है? मान लिया वो लाश किसी और की थी, लेकिन तुम्हें भी ये मानना है कि वो जहां भी है मर गया है। दिल में गोली लगने से कौन बचता है?
जीनिया हथकड़ी वाले हाथ मेज़ पर रखते हुए आगे को हुई। उसकी सुनहरी आंखों में सुर्ख डोरे थे। मैंने कब कहा गोली उसके दिल में लगी है? हर नॉर्मल इंसान की तरह कातिल ने उसके दिल के मुकाम पे गोली मारी, लेकिन मेहदी गंभीर को डेक्स्ट्रोकार्डिया है, उसका दिल उसके सीने में दाईं तरफ है। कातिल अनाड़ी था। वरयाम ठहर गया। गोली उसके दिल में नहीं लगी, वो बच सकता है। वरयाम दम साधे उसे देखे गया। कई लम्हे तक वो वाकई शश रहा। उसके पास अल्फाज नहीं थे।
तुम्हें ये कैसे पता गोली दाईं तरफ लगी या बाईं तरफ?
वो कुछ देर बाद संभल कर पूछने लगा, चेहरे पे बेइख्तियार हाथ फेरा। वो उस वक्त मुझसे इजहार मोहब्बत कर रहा था। तुम्हें लगता है कोई भी लड़की अपने इतने खूबसूरत लम्हे की तफसील मिस कर सकती है?
तुम गवाह नहीं हो यहाँ, तुम मुलजिम हो। मुझे ये मत बताओ कि कब क्या कैसे हुआ था, क्योंकि मुलजिम की दी हुई तफसील झूठ होगी।
मैं एक बीवी हूँ, एक बीवी की हैसियत से मुझ पे फ़र्ज़ है मैं अपने शोहर की हिफाजत करूँ। उसे ढूंढो प्लीज़, ये तुम्हारा फ़र्ज़ है। वो इसी शहर में होंगे, नाकाबंदी करवाओ, कुछ करो खुदा के लिए। वो उसके सामने बाकायदा हाथ जोड़े हुई थी। वरयाम गहरी सांस लेते हुए उठ खड़ा हुआ।
उसके लीगल गार्जियन इस हकीकत को तस्लीम कर चुके हैं कि वो मर गया है। फिर मैं भी कोई डीआईजी नहीं हूँ कि मेरे कहने पे नाकाबंदियाँ होने लगी। और रही बात फ़र्ज़ की तो मैं निभा रहा हूँ। हॉलीवुड की फिल्म नहीं है जिसमें हीरोइन के दो बोल कहने पे जालिम police वाला मोम बनकर पिघल जाए, और हसीना भी वो जिसपे खुद कत्ल का इल्ज़ाम है।
उसे बेजारी से हाथ चलाया। वो लोग उसे हर्ट करेंगे। जीनिया ने थक कर निशित से टेक लगा ली।
फरीदा जाओ, डॉक्टर बुलाओ, मेरे सामने इसकी मरहम पट्टी करो ताकि मैं जाऊं, और कल तक तुम्हारे घर वाले भी आ जाएंगे।
पहली बात खातून एहलकार से और दूसरी जीनिया से कही। उसे सर उठाकर वरयाम को देखा। रफ टफ सा आदमी, मुनासिब नकूश और पैंतीस के हिस्से को छूता वो आदमी। जीनिया को ना जाने क्यों उससे उम्मीद बन गई थी। एक बार, सिर्फ एक बार मेरी बात का यकीन करो। तुम बगैर सबूतों के मुझे यहाँ ले आए, मुझे मारा, क्योंकि सामने वाला केस गंभीर था। मैं उसकी गार्जियन हूँ, इस वक्त मजबूर हूँ, लेकिन झूठ नहीं बोल रही। कानून एक तरफा तो नहीं चलता। मैं कोई मुजरिम नहीं हूँ, मुझ पर कुछ साबित नहीं हुआ।
मैं कोई हीरो नहीं हूँ, मैं नहीं पिघल रहा बीबी।
उकताहट से कहते हुए वो बाहर निकल गया। मोबाइल पे कॉल मिलाकर अब वो कुछ कह रहा था।
अकरम, शहर में बंदे फैला दो, कोई भी मशकूक आदमी या कोई मशकूक सरगर्मी दिखे तो मुझे खबर दो। हर गाड़ी की चेकिंग करो और हर गाड़ी से निकलने वाले बैग को खोल कर चेक करो। कोई अगर ज़्यादा बकवास करे तो धर देना कान के दो नीचे दो। कोई वजह पूछे तो कहना ऑन ड्यूटी अफसर को गाली दी थी। हाँ हाँ ओके।
मोबाइल कान से उतार कर उससे आसपास देखा, फिर बेसारी से सर झटका।
मैं कुछ भी कर लूँ, ये रॉबिन हुड के चाचे की रूह मेरे अंदर से नहीं निकलेगी।
बड़बड़ाते हुए वो वापस अंदर की तरफ बढ़ गया। अभी ढेर सारे काम करने थे, अभी तो बस शुरुआत हुई थी। यकम जनवरी सुबह की पू फूटी तो फार्म हाउस से मौजूद उन ढाई सौ अफराद की जान खुलासी हुई। police अफसर सारी रात की ख्वारी के बाद ऊँघ रहे थे। अमीरों के ड्रामों में उनकी रातें बर्बाद हो गई। क्राइम सीन से कुछ फासले पे खड़े दो हवलदार बेजार निगाहों से आसपास देख रहे थे। बारिश ने हर तरफ जल थल कर दिया था।
क्या लगता है जमशेद, लड़की ने कत्ल किया होगा या नहीं?
पतले हवलदार ने दूसरे को मुखातिब किया, साथ जेब से इम्पोर्टेड सिगरेट का पैकेट निकाला।
तो उतना कर जितना साहब ने कहा है। कत्ल वो लड़की कैसे कर सकती है? वो तो नीचे खड़ी थी और वो आदमी ऊपर। उसके अलावा गोली उसके सीने पे लगी है। नीचे से खड़े होकर अगर वो गोली मारती तो माथे और चेहरे पे लगती। घावड़।
वो कदरे समझदार लगता था।
और ये सिगरेट ये उसी के कमरे से लिए हैं ना? साहब को पता लगा तो ठीक कर देगा तुझे। अगर इतना ही पता है तुझे तो साहब बन जाना। यहाँ मेरे साथ क्या कर रहा है? और उस लड़की को मासूम मत समझ। वो मैम कह रही थी बड़े साहब के साथ भी ताल्लुकात रहे हैं उसके। तोबा तोबा, कैसी कैसी औरतें हैं, दो दो भाइयों को एक साथ चला रही थी।
दो हवलदारों से लेकर शहर के बड़े बड़े ओहदेदारान और सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बरपा हो चुका था। अदाकार, social workers, influencers, TikTokers, YouTubers, मुल्की और आलमी सतह पे उस कत्ल की मज़म्मत की जा रही थी। कल रात से चंद तस्वीर और वीडियो से पूरे मुल्क में भूचाल मचा दिया था। वो लाखों दिलों की धड़कन था। लोग दीवानों की तरह उसके लिए सड़कों पर निकल आए थे। सारे मुल्क में इंतशार फैल गया था। लोग सीनियर हाकिम की तस्वीर लगा लगा कर उससे गालियाँ निकाल रहे थे। उसके बारे में उसके किरदार पर पूरे पूरे पैराग्राफ लिख रहे थे। चंद घंटों की रात थी और क्या से क्या हो गया था। फार्म हाउस की सफ़ेद इमारत जलकर स्याह पड़ चुकी थी। कहीं कहीं से धुआं अब भी निकल रहा था। लोग जिस चेहरे के साथ आए थे उनके चेहरे अब वो नहीं रहे थे। police की भारी नफरी, मीडिया और कई बड़े बड़े ओहदेदारान अब भी फार्म हाउस के बाहर खड़े थे। वो एक कत्ल नहीं था, वो एक जंग थी जो छिड़ चुकी थी। तमाम लोगों के एड्रेस, नंबर और बाकी की तफसील लेकर police अब उन्हें रवाना कर रही थी। रात से इस अजाब को झेलते हुए अब उनकी भी बस हो चुकी थी। कैस गंभीर वरियाब के साथ चलता हुआ आ रहा था। खास उस गधे की हालत दरहम बरहम हो चुकी थी। वो दोनों गिरे हुए खाने, ग्लासेस और बर्तनों से बचते बचाते एक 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 मेज़ के गिर्द रखी दो कुर्सियों पर आकर बैठे।
कैस ने अब एक स्याह रंग की शॉल ले रखी थी। आंखें और चेहरा बेहद सपाट और संजीदा था। गुजरी रात की कहानी कोई पढ़ नहीं सका।
गंभीर साहब,
आस पास निगाहें दौड़ाते हुए उससे कहना शुरू किया।
पूछगिछ ज़्यादा नहीं हो सकी, लेकिन लड़की में सर है कि वो लाश मेहदी गंभीर की नहीं है। आईनी शाहिदीन आप और वो लड़की हैं। मैं ज़रूर उस इंसान पर यकीन करता जिसकी क्रेडिबिलिटी होती, लेकिन यहाँ वो बीवी की हैसियत रखती है, आपसे ज़्यादा मजबूत वो है, और मुझे लगता है उसकी बात में दम है। गोली जिस समेत से लगे, इंसान उसे समेत पीछे गिरता है, ना कि आगे।
निगाह उठाकर लोगों में से उसने एक औरत को देखा जो ड्राइवर को उसका छोटा मोबाइल थमा रही थी। उसका अंदाज़ कुछ मशकूक था, ना भी होता तो वरियाम बेग उस चिड़िया के परों पर भी शक करता था जो क्राइम सीन से गुजर गई हो। उसे सिपाही को इशारा किया और दूसरा इशारा उस औरत की तरफ था। वो समझ कर सर हिला गया। औरत को अब एक तरफ ले जाया जा रहा था। वरियाम अब इमारत की तरफ देख रहा था।
आग लग सकती है, बिल्कुल लग सकती है, और आदमी उसमें झुलस कर मर भी सकता है, लेकिन जब सारा जिस्म झुलस जाए तो घड़ी का सही सलामत रह जाना अजीब बात नहीं। कफलिंग शनाख्त के लिए बच जाएं, ये अजीब नहीं।
कैस ने नाक की हड्डी को दोनों उंगलियों के दरमियान दबाया। उससे कॉफ़ी की शदीद तलब हो रही थी। दिमाग में चक्कर चल रहे थे।
मेरा भाई मरा है इंस्पेक्टर साहब, मेरा खानदान इस वक्त मुझे संभालना है और मेरे घर में सफ़े मातम बिछा है। आप क्या चाहते हैं मैं यहाँ बैठकर अंदाजे लगाऊं, साइंस पढ़ूं? मैं एक आम सा डिज़ाइनर हूँ, ना कोई police ऑफिसर हूँ, ना कोई डिटेक्टिव। बंदूक क्या होती है, उसे कैसे पकड़ते हैं, मुझे तो ये भी ठीक तरीके से नहीं पता।
जी बिल्कुल, और घर में बंदूकों की वो कलेक्शन।
माशाअल्लाह, आप तो मेरी सोच से बढ़कर मासूम वाक़या हुए हैं, लेकिन मैं भी क्या करूं, इस कहानी में ट्विस्ट कुछ ज़्यादा है और आपका अमल दखल उससे भी ज़्यादा।
वो एक लम्हे को रुका।
वो देखें, वो मोटा मर्द,
उससे उंगली से एक तरफ इशारा किया।
उसे ये कोट नहीं पहनना चाहिए था, पूरा पेट नजर आ रहा है।
उससे मुड़कर कैस से ताईद चाहिए। डिज़ाइनर साहब ने कंधे उचकाए।
बैगी शर्ट्स पहनने की उम्र नहीं रही उसकी, पेट ज़्यादा नज़र ना आता अगर सात छब्बीस साल की फिट बीवी ना होती।
वरियाम मुस्कुराया।
गॉसिप छोड़कर दोबारा ट्विस्ट की तरफ आते हैं। पहले मिस जीनिया एक आम लड़की थी, फिर वो मिसेस गंभीर निकल आती हैं, और फिर कैस गंभीर की साबका मंगेतर।
वो उसकी तरफ देखे बगैर बोला। वरियाम के चेहरे की रंगत तब्दील हुई।
वो मेरी साबका मंगेतर थी।
कैस ने दोहराया। उसका चेहरा एक बार फिर आंखों के सामने था। जलन बढ़ गई।
फिर तो ये ओपन एंड शट केस है। आपकी साबका मंगेतर का आपके भाई के साथ चक्कर चला और आपने गैरत के नाम पे उसे कत्ल कर दिया। लड़की से इंतकाम की खातिर उसे जेल भिजवा दिया। मैंने इस नहेज पे क्यों नहीं सोचा?
वो चमकती आंखों के साथ कह रहा था।
आप कह रहे हैं मैंने मेरे भाई का कत्ल किया है।
कैस ने अब भी उसे नहीं देखा।
कज़न का।
वो तस्हीह करते हुए बोला। इससे पहले कैस कोई जवाब देता, सामने एसपी यावर फारूकी आते दिखाई दिए। वो स्याह लिबास में थे, कंधों पे सफ़ेद शॉल थी। कैस के करीब आकर रुके, उससे मुसाफ़हा किया, फिर ताज़ियत की, जिसे सर के ख़म से कबूल किया गया।
ये सिर्फ आपका नुकसान नहीं है कैस साहब, ये कौम का खसारा है। लेकिन मैं आपको हर किस्म के तआवुन की यकीन दहानी दिलवाता हूँ।
वरियाम ने उसे देखकर बेइख्तियार कोफ छुपाई।
कल रात ये गंजा पूरी रात शराब पिएगा और कौम के इसी मामार को माँ बहन की गालियाँ देगा।
वो बस सोच सका।
वरियाम मेरे काबिल तरीन अफसरान में से है, मुझे यकीन है आपको इनके काम करने का तरीका पसंद आया होगा। और अगर ना आया हो तो?
उससे एक पल के लिए भी वरियाम के चेहरे से निगाहें ना हटाई। वो भी उसे ही देख रहा था। कुछ सच सा था उसकी नज़रों में।
अगर ना आया तो ये राशि गंजा तुम्हारे आगे नंबर बनाने के लिए मुझे इस केस से हटा देगा।
वो बस सोच सका।
फिर हटा देंगे इन्हें। आप हुक्म करें कैस साहब, आपके एहसानात हैं मुझ पे।
वो बिच जाने को तैयार लगता था। कैस आंखों ही आंखों में उसे जता गया था कि यहाँ ताकत किसके पास है। वरियाम ने तमस्सराना अंदाज में सर को नफ़ी में हिलाया।
फ़िलहाल तो कोई शिकायत नहीं, लेकिन अगर हुई तो बीच केस से हटा देंगे। कोई मसला तो नहीं है ना? बिल्कुल नहीं जी, जैसा आप चाहें।
फारूकी साहब ने यकीन दहानी करवाई। चंद पल वहीं खड़े रहे। कुछ देर बाद वो पलट गए। वरियाम भी पेंट की जेबों में हाथ डालते गहरी सांस भर कर रह गया।
आप घर जाएं, आराम करें। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आज रात तक मौसूल हो जाए। मैंने लड़की के घर वालों को इतला दे दी है और मैं घर को एक दफ़ा फिर से देखना चाहूँगा। अंदर कोई कीमती सामान और ज्वेलरी है? मेरा सबसे कीमती सामान झुलस गया है। पता करें वो किसने किया।
कम अज़ कम इन लफ्ज़ों के पीछे किसी किस्म का कोई दिखावा नहीं था। कोट बाजू पे डाले उस इमारत से निकलते हुए रात के मंज़र उसकी आंखों के आगे ताज़ा हुए, मगर उसने सर झटका। वो यही डिज़र्व करती थी। वो जहाँ थी उसे वहाँ होना चाहिए था। गंभीर महल में ऐसी बोझिल फ़िज़ा कायम थी कि कोई हद नहीं थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी नहीं आई थी, मगर सारे शवाहिद, वो तमाम नज़रें, उन्हें कौन अनदेखा कर सकता था। कैस गंभीर की गाड़ी घर के बाहर आकर रुकी। कैमरे और फ्लैश लाइट्स की वजह से उसकी आंखें चुंधिया गईं। उसने बेइख्तियार चेहरे पे हाथ रखा। सवालों की बौछार शुरू हो चुकी थी। घर के अंदर से बराक निकल कर आया। उसे मीडिया के नरगे में खड़ा देख वो आगे आया। कैस ने हाथ के इशारे से सबको रोका और चेहरा उनकी तरफ मोड़ा।
आधे घंटे में गंभीर महल के लॉन में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। इस वक्त मुझे रास्ता दें।
संजीदगी से कहते हुए वो आगे बढ़ गया। बराक उसके साथ साथ था। आधे घंटे बाद वो स्याह रंग के शलवार कमीज़ में मलबूस नीचे उतर कर आया तो वहाँ कई लोग जमा थे। वो उन सबको नज़रअंदाज करता लॉन की तरफ आया। सफ़ेद रंग के सोफे पर बैठते हुए उसने कई एक फाइल्स मेज़ पर रखी। आसपास खड़े मीडिया के लोगों को और कैमरे को देखकर वो बोल रहा था।
मेरा भाई मेहदी गंभीर।
भारी लहजे में दुख से कहना शुरू किया।
उसकी आंखें सुर्ख थीं।
बारह साल की उम्र में उसके वालदैन की वफ़ात के बाद मैंने उसे औलाद की तरह पाला है और आज किसी ने हमसे हमारी औलाद छीन ली और इस कड़े वक्त में मैं, मुझे यहाँ कैमरों के सामने बैठना पड़ रहा है क्योंकि औलाद खोना एक अजियत है। हमने किसी का क्या बिगाड़ा था?
उसकी आंखें बायक वक्त नम और सुर्ख हुईं। मेज़ पे पड़ा उसका हाथ लर्ज़ा था। उसके दिल में तकलीफ़ हो रही थी।
मेरे भाई ने किसी का क्या बिगाड़ा था? कोई इतनी बड़ी प्लानिंग के साथ उसके सीने में पूरी तीन गोलियां मार कर चला गया। क्या ये डिजर्व करता था मेरा भाई?
उसका लहजा गीला हुआ। आसपास खड़े मेहदी के दोस्त जानने वाले रो रहे थे। वो खुद भी बहुत मुश्किल से ज़ब्त कर रहा था। उसका ना होना इतनी अज़ियत देगा ये इल्म नहीं था।
हम कबायली लोग हैं, कत्ल के बदले कत्ल, लेकिन मैं मैं अपने भाई के कातलों के लिए कड़ी से कड़ी सज़ा का मुतालबा करता हूँ। जीनिया हाकिम का इस केस से क्या ताल्लुक है और आपने उन्हें इस कत्ल में क्यों नामजद करवाया?
रिपोर्टर्स में से किसी ने सवाल किया। कैस ने फाइल खोली, कागजात का पुलिंदा बाहर निकाला। पस मंज़र में कई आवाज़ें थीं, कई किस्म के धोखे थे, कई रंज थे। आज हिसाब होगा। उसे बाज़ार बैठने की आरज़ू थी। आज वो उसकी हर ख्वाहिश पूरी करेगा। उसे तनबीह से फ़र्क नहीं पड़ा था। आज वो उसे नताइज से आगाह करेगा। उसे कैस गंभीर का नहीं होना था तो वो किसी और का नहीं होने देगा।
जीनिया हाकिम मेरी साबका मंगेतर थी।
उसे बड़ी ख्वाहिश थी अब्दुल्ला उससे ऑन करे। वो कर रहा था। कहाँ, किस जगह, फ़र्क पड़ता था क्या?
मेरी और उनकी शादी बचपन से तय थी, लेकिन फिर हमारे ख़ानदान के दरमियान कुछ मसाइल आ गए। हम इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए और मैं दोबारा कभी गांव नहीं जा सका। राब्ते कम हो गए, ना होने के बराबर, लेकिन हमारा ताल्लुक था और वो बरकरार रहा।
वो चाहती थी अब्दुल्ला सारी दुनिया को बताए उनके दरमियान एक ताल्लुक़ है जिसे वह कहना नहीं सकता। वो वाकई सारी दुनिया को बता रहा था। किस तरह, कब, क्या फ़र्क पड़ता था।
मेरी मंगेतर मुझे कॉल्स करती रहीं। वो चाहती थी मैं आऊँ और शादी करूँ, लेकिन मेरे मसाइल थे। मैंने नहायत एहतराम से उनकी माँ से फ़ोन करके वक्त मांगा।
वो झूठ नहीं बोल रहा था। झूठ कहाँ बोलता था कमबख्त। बातों को अपनी मर्ज़ी के रंग देता था।
वो अनापरस्त और लालची औरत थी। पैसे की खातिर उसने अपने ही मंगेतर को धोखा देकर अपने किसी कज़न से शादी कर ली। वही कज़न जिससे उसका ताल्लुक रहा था। मुझे इस सब के मुतालिक कोई इल्म नहीं था। हमारे यहाँ पर्दे की ख़ास पाबंदी होती है और मैंने कभी अपने मंगेतर को देखा नहीं था।
उसने गहरी सांस ली और कैसम की तरफ से कुछ पर्चे निकाल कर मीडिया की तरफ बढ़ाए।
अपने शोहर से तलाक के बाद वो मुझसे इंतकाम लेने के लिए कैसम आई। ये तमाम कागजात हैं। इसमें वाज़ेह तौर पर कैसम की तरफ से दी जाने वाली मराआत का जिक्र है। वो एक कौन वुमेन की तरह हमारे दरमियान रही। मेहदी।
उसका नाम लेते ही कैस का गला भर आया।
वो बहुत मासूम था। इंसानियत के लिए उसके दिल में ढेर सारे जज्बात थे। वो उसे बेवकूफ़ बनाती रही, उससे पैसे लेती रही, फेवर्स लेती रही और उसे इस हद तक फांस दिया कि मेरा मासूम भाई उससे निकाह करने के लिए तैयार हो गया और मुझे बताए बगैर निकाह कर भी लिया।
धड़ाधड़ उतरती तस्वीर कैमरों के फ्लैशेस के दरमियान वो आदमी अब भी कह रहा था। उसे दो उंगलियों के दरमियान एक और कागज़ निकाला और मीडिया की तरफ बढ़ाया। मोबाइल पे चलती वो लाइव क्लिप देखते हुए शेसल सिम्पसन के दिल में गहरा कर्ब जागा। उससे आंखें बंद की और लबों से गहरी सर्द आह खारिज की। ज़िंदगी डगर से हट गई थी और बहुत बुरी तरह हटी थी।
ये उस गाड़ी के कागजात हैं जो जीनिया के नाम पे खरीदी गई। पेमेंट मेरी की तरफ से हुई है। ये कुछ मज़ीद कागजात हैं।
उससे एक और पलंदा उनकी तरफ बढ़ाया।
मेरा भाई बरतानवी शहरी था और इन दिनों उस लालची औरत के दबाव में आकर वो उसे अपनी बीवी की हैसियत से बरतानिया भेज रहा था। इसमें उस फ्लैट के कागजात हैं जो मेहदी ने जीनिया के नाम पे मुंतकिल करने की आर्जी दे रखी है। और ये
वो एक आखिरी कागज़ को तुरप के पत्ते की तरह हाथ में दबोचे हुए था। ये आखिरी वार था। ये उस कब्र में आखिरी कील था। बरामदे की तरफ आते हुए उजलत में कहीं बाहर जाते हुए हाकिम नवाब ने जो सुना था वो अनसुना नहीं किया जा सकता था। अंदर से धाइयों की आवाज़ से आने लगी थी। उनकी बीवी रो रही थी। वो भी रो लेना चाहते थे, जाने क्यों।
ये हमारे जॉइंट अकाउंट से निकाली हुई रकम की रसीद है। एक करोड़ बरतानवी यूरोस जो कि मेहदी ने लंदन में रहने वाले अपने एक दोस्त को भिजवाए और ये कागज़ साबित करता है कि
उससे आखिरी कागज़ कैमरे के आगे ले रहा हूँ।
मेरा भाई उस औरत के मजबूर करने पे अपने एक दोस्त के सुपर स्टोर में जीनिया हाकिम के लिए शेयर खरीद रहा था। ये हकीकत है उस औरत की जिसने मेरे भाई को जिच किया। और इन कागजात को गौर से देखिए, वाज़ेह तौर पर लिखा है कि कैसे में नया काम शुरू करने वाले मुलाजमीन को एक साल की तनख्वाह इकट्ठी दी जाती है। हमारी तरफ से मिस हाकिम के अकाउंट्स आज तक क्लियर नहीं हुए।
ज़रा फासले पर अपनी व्हील चेयर पर बैठे मकसूद ने लब भींच लिए। जीनिया ने उनसे एक बार मदद मांगी थी अपने अकाउंट्स एच आर से क्लियर करवाने की मदद, मगर उन्होंने अपनी तरफ से रकम देकर मामला रफा दफ़ा करवा दिया था और वो आज तक ये बात नहीं जान सकी थी। कैस जान गया था। वो कमबख्त कल रात से सोग नहीं मना रहा था। वो गड्ढा खोद रहा था जिसमें जीनिया हाकिम को सालिम दफन किया जा सकता हो। हाकिम नवाब के छोटे से घुटन ज़दा घर में कई लोगों की सांस एक साथ रुकी थी। टीवी के आगे बैठे वो शुरफा आज के बाद गर्दन उठाने के लायक नहीं रहने वाले थे। उनकी बेटी हर न्यूज़ चैनल का ताज़ा टॉपिक थी। वो किसी से निकाह कर चुकी थी। वो एक सफ़ेद पोश ख़ानदान था जिसके bakht में अब बस ज़िल्लत थी।
जिस दिन मुझे इल्म हुआ वो मेरी मंगेतर है, उस रोज़ मैं उससे मिलने गया और तब उसने मुझसे मेरी ज़मीन का मुतालबा किया। वो ज़मीन जो गाँव में है, यहाँ तक कि उस ज़मीन के लिए वो अपने शोहर तक को छोड़ने के लिए तैयार थी। मैंने इनकार कर दिया। वो मुझे धमकाती रही। उन्हीं दिनों मेहदी भी उसकी हकीकत खुल गई और वो उससे दूर हो गया और फिर उस मक्कार औरत ने मेरे भाई से तलाक का मुतालबा किया।
उससे एक और कागज़ सामने रखा, वो तलाकनामा था।
कल रात वो इस तलाकनामे के साथ आई थी। क्या आपको अब भी लगता है मेहदी के लिए उसकी फ़िक्र कोई मोहब्बत है?
थाने में संतरी के मोबाइल से गैस की आवाज़ पूरे थाने में गूंज रही थी। कोठड़ी तक जाती वो आवाज़ सीनिया सुन रही थी और सर्द पड़ती जा रही थी। ये कैस गंभीर है। ये अगर वाकई वही कैस गंभीर है तो वो उससे नहीं जानती थी।
उस लड़की ने मेरे भाई को कत्ल करवाया। वो एक गोल्ड डिगर है। उसका दीन ईमान पैसा है। लालच उसकी रग रग में बसती है। मेहदी का उसके अलावा कोई और दुश्मन नहीं। मेरे ख़ानदान का उसके अलावा कोई और दुश्मन नहीं है। मेरा शक बल्कि यकीन है कि वो किसी ना किसी तरह से मेरे भाई के कत्ल में मुलव्विस है और मैं हर उस इंसान को माफ़ नहीं करूँगा जिसने आज मेरे दिल पे मेरे भाई की मौत का ज़ख्म लगाया है। मैं बाजू के कट जाने पे मातम तक नहीं कर सकता। क्या ये डिज़र्व करता हूँ मैं? ये जुल्म है। मेरे ख़ानदान के साथ जुल्म हुआ है। मुझे उम्मीद है औरत के नाम पर उस बला के ख़िलाफ़ इंसाफ की इस जंग में आप मेरे साथ होंगे, मेहदी गंभीर के साथ होंगे। वो ये डिज़र्व नहीं करता था। कोई इंसान ये जुल्म डिज़र्व नहीं करता।
इसके आगे वो मज़ीद कुछ नहीं कह सका। चेहरा झुका दिया और हाथ आंखों पे रख लिए। पानी बहता हुआ उसकी हथेलियों को भिगोता गया। हर कोई तुरखम से उसे देख रहा था। वो दुनिया के सबसे बेहतरीन भाई के नाम से जाना जाने वाला था। कुछ वक्त बाद वो अंदर आया। नीम अंधेरे में मीरा सोफे पे बैठी रो रही थी। वो कल रात वाले लिबास में थी। रेजल उसके साथ बैठी थी। हरासा नज़रों से अपनी माँ को देखती हुई कैस आगे आया। अभी वो मीरा से कुछ कहता कि उसे अपनी गर्दन की पुश्त पे कुछ ज़र्ब लगती हुई महसूस हुई। वो बेख्तियार आंखें मीच गया।
अपने भाई को मारा तुमने? अपने भाई को कौन मारता है?
ट्रॉली में रखे कप उठा उठा कर मकसूद उसे मारते जा रहे थे। उन पे हैजान की सी कैफियत तारी थी। कैस सेहत में चलते हुए स्मार्ट चेहरे के साथ उनके करीब आया। उनके हाथ मुसलसल चल रहे थे। उसके सीने बाजू और कंधे पर क्रॉकरी लग रही थी।
एक लड़की के लिए, सिर्फ एक लड़की के लिए भाई को कौन मारता है? तुम्हें मर जाना चाहिए, लानत हो तुम पे। तुमने अपने भाई को मारा।
एक आखिरी कप उन्होंने गैस की तरफ उछाला जिसे वो थाम गया। फिर उन्हें खाली खाली निगाहों के साथ उनके सामने बैठा। गैर तो वो सबके लिए हुआ था।
मैंने नहीं मारा।
उससे रवानी से आसान लफ्ज़ों में बताया।
मकसूद ने उसके चेहरे पे थप्पड़ दे मारा। वो अब भी उसी अंदाज से उन्हें देखता रहा।
मैंने नहीं मारा।
एक और थप्पड़ उसी कुव्वत से उसके मुंह पे मारा गया। उसकी गर्दन ढल गई। जबड़े को ज़ोर से दबोचे, गर्दन स्क्रैच करते और मैंने नहीं मारा दोहराते हुए वो उठा। उनके दोनों हाथ व्हीलचेयर के दरमियान से गुजार कर पीछे किए। मकसूद तकलीफ से बिलबिलाए। मुलाजिम खौफज़दा नज़रों से उसे देख रहे थे। हर कोई अपनी अपनी जगह साकित था। उसने एक मुलाजिम को करीब बुलाया। वो डरते डरते उस तरफ आया। कैसे उसके एप्रन की तरफ इशारा किया। वो फ़ौरन खोल कर उसे थमाया गया। अब कैस उसी एप्रन के साथ उनके हाथ व्हीलचेयर की पुश्त पे बांध रहा था। बूढ़ा आदमी बामुश्किल खुद दर्द से कराहने से रोक के रहा था और अब्दुल्ला ज़मान नफासत से अपना काम कर रहा था।
इन्हें इनके कमरे में छोड़ो और दरवाज़ा लॉक करके चाबी मुझे दे जाओ। बाहर कोई पूछे तो कह देना नर्वस ब्रेकडाउन हुआ है।
संजीदगी से कहते वो उठ खड़ा हुआ।
तुम्हारा तख्त बहुत जल्द उल्टेगा। हर फिरौन के लिए मूसा आता है, तुम्हारे लिए भी आएगा।
वो घुटी घुटी आवाज़ में चीख रहे थे। मुलाजिम उन्हें लेकर जा रहा था।
तुम्हारा ज़वाल अब बहुत करीब है।
वो उसे सुने बगैर एसल के कदमों में आकर बैठा। आंखें नरम हुई। मीरा दम साधे खौफज़दा से उसे देख रही थी।
मैं गेम खेल रहा हूँ बच्चा, जो जो मुझे धोखा देगा मैं भी उन्हें सज़ा दूंगा। अंकल को सज़ा मिल गई, ठीक हुआ ना?
बच्ची ने सर असबात में हिलाया। Well done.
और अब मम्मी की बारी है।
वो एसल को गोद में लिए मीरा के पास आकर बैठा। मीरा खौफज़दा सी दूर हुई। कैस ने उसका हाथ अपने हाथ में लिया। उसकी उंगलियां अपनी उंगलियों के दरमियान फंसा ली। वो जी जान से लरस गई।
तुमने न्यूज़ चैनल से कहा कि मेहदी के कत्ल में मेरा भी हिस्सा है।
वो शिकवा के ना निगाहों से उसे देखे गया। मीरा के हलक से कोई लफ्ज़ अदा ना हुआ। वो बेआवाज़ आंसू बहाती चली गई।
तुमने उन्हें बताया कि मैंने उसके कत्ल से दो दिन पहले उससे बंदूक तानी थी। मेरे घर में रहते हुए, मेरा खाते हुए तुमने मेरे साथ ये किया।
हाँ,
क्योंकि वो मेरा भाई था, भाई था वो मेरा।
वो घुटनों पे हाथ मारते हुए नफरत से हो रही।
तुमने मारा है मेरे भाई को, तुमने मारा है उसे। इतनी बेदर्दी से कोई किसी जानवर को भी नहीं मारता। तुमने मेरे भाई को मारा।
कैस ने अपनी उंगलियों के दरमियान तभी उसकी उंगलियों को एक झटके से मरोड़ा। दूसरे हाथ से वो एसल की आंखों पे हाथ रख गया था। मीरा दर्द से तड़प रही थी और कैस दुख से उसे देख रहा था।
और मैं मीरा, मैं कौन हूँ? मैं कुछ नहीं लगता तुम्हारा, मैं भाई नहीं हूँ तुम्हारा। मेरा भाई सिर्फ और सिर्फ मेहदी सरवर गंभीर था, जिसे तुमने मारा है। तुम भाई नहीं हो मेरे, तुम कुछ नहीं हो, कातिल हो, सिर्फ और सिर्फ एक कातिल। नफरत करती हूँ मैं तुमसे।
वो रो रही थी, चीख रही थी। कैस महज दुख से उसे देख रहा था। उसके दिल को वाकई कुछ हुआ था। मीरा को खोना बहुत बड़ा कर्ब था।
तुम लोगों के दरमियान हम कभी फिट नहीं हो सके। तुमने इसीलिए मेरे भाई को मारा है और उसकी बीवी पे सारा इल्ज़ाम लगा दिया है।
तुम मेरे कुछ नहीं लगते, समझे तुम? तुम जानवर हो, वहशी जानवर। उसने एसल को सोफे पे एक तरफ बिठाया और बगैर कुछ कहे उठ खड़ा हुआ। चंद लम्हे मलामती नज़रों से उसे देखता रहा, फिर बोला,
तुम उस फरंगन का खून थी और मैं वही मासूम देहाती लड़का। मुझे वाकई लगा तुम दोस्त हो मेरी।
कर्ब से हंसते हुए उसे नफ़ी में गर्दन हिलाई।
मैंने उस एक रिपोर्टर उसके मालकिन को पचास लाख की रिश्वत देकर उसका मुंह बंद करवाया है। तुमने मेरा नुकसान करवाया। खैर, जब मैं तुम्हारा कुछ नहीं लगता तो बहुत जल्द मैं तुम्हें बताऊंगा मैं कौन हूँ।
उससे झुककर एसल की गाल को छुआ।
अम्मी की सज़ा शुरू।
बच्ची चुपचाप उसे देखती रही। वो ऊपर सीनों की तरफ बढ़ गया।
लुकमान से कहो मीरा का मोबाइल, लैपटॉप, कार्ड्स, अकाउंट सब बंद करवा दे।
उससे मुलाजिम से कहा और मज़ीद सीने तय करता चला गया। उसी पल राहदारी में ऐन सामने उसे बख्तियार खड़े नजर आए। वो यासी से उसे देख रहे थे। कंधे झुके हुए थे, आंखों में दुख था। कैस उन्हें देखकर एक लम्हे के लिए ठहरा। उससे याद आया वो किस तरह उसकी इजाज़त के बगैर अनीसा को लंदन भेज चुके थे। बगैर कुछ कहे वो आगे बढ़ गया। कमरे में आकर वो ज़मान की तस्वीर के आगे खड़ा हो गया। चंद लम्हे चंद सानिये उस तस्वीर को देखता रहा।
उसने कहा मेरे रास्ते में मत आना, मैं नहीं आया, लेकिन किस्मत उसे मेरे दरवाजे पे छोड़ कर जाए, फिर मेरा तो कोई कसूर नहीं है ना बाबा।
गर्दन ढलकाए बेहद संजीदगी से पूछा गया। नीम दीवाना शख्स इंतकाम की आखिरी हुदूद को छू रहा था। बलूचिस्तान से इस्लामाबाद के समेत छः से आठ गाड़ियाँ रवाना हुई थीं। आलम नवाब और उनके बेटे शर्म से खड़े जा रहे थे। इलाके के नवाब की बेटी थाने में थी, अपनी मर्ज़ी से निकाह कर चुकी थी। ये वो ज़रबें थीं जो गैरत पे लग रही थीं। वो किस तरह, किस दिल और किन कदमों से घर से निकले थे, ये सिर्फ वही जानते थे। गाड़ी में गंभीर सन्नाटा था। बशर सपाट चेहरे के साथ गाड़ी चला रहा था। रह रह कर वो वीडियो और तस्वीर दिमाग के खाने में उभर रही थी जिनमें उसे गिरफ्तार किया जा रहा था। वो निकाहनामा जैसे किसी मौत के परवाने की तरह उसके चेहरे पे छप कर रह गया था। हर दफ़ा कोई उसके दिल पे ज़रब दे मारता था और उसकी रूह तक ज़ख्मी हो जाती थी।
कहता था मैं, लड़की ज़ात है, घर बैठाओ हाकिम, लेकिन तुमने मेरी एक बात नहीं सुनी।
पीछे नशिस्त पे बर्जुमान आलम नवाब करोफर से कह रहे थे,
गज़ब खुदा का, अगर इतनी ही किसी मर्द की चाह थी तो अब्दुल्ला में क्या कमी थी, हमारे सर से बला तो टल जाती। अब्दुल्ला की कोई चाल है, मेरी बेटी ऐसी नहीं है।
हाकिम नवाब सिर्फ एक सतर बोले थे, सख्त गिर बाप थे, मगर वो उनकी बेटी की आंखें, वो परेशान चेहरा, उनके अंदर का बाप किसी सूरत चैन नहीं ले पा रहा था।
कॉल में लाओ अब्दुल्ला को, उससे कहो एफआईआर ना कटवाए, हम आ रहे हैं, मसले का हल निकालेंगे। हल क्या है? मज़ीद ज़मीनें या फिर देत के नाम पे दूसरी बेटी दोगे उसे। मेरा हिस्सा है आपकी जायदाद में, बाकी बेटों ने जिस तरह लूट कर खाया वो अलग किस्सा है। मैंने तो आज तक अपना हक भी नहीं लिया। वो सारी ज़मीनें अब्दुल्ला के मुंह पे दे मारूंगा।
उनका लहजा बुलंद नहीं था। आज पहली बार वो हिस्से की बात ज़ुबान पर लाए थे।
तुम कॉल मिलाओ बशर, वो उठ नहीं उठा रहा। मेरी कॉल्स हज़ार दफ़ा कर चुका हूँ।
बशर रुखाई से बोला।
सिर्फ एक हज़ार दफ़ा की है ना, दस हज़ार दफ़ा करो। और अगर तुमसे नहीं हो रहा तो मुझे दो, मैं कर लूँगा। आप अब भी उस बेगैरत के लिए इतना करेंगे? रोका था मैंने, कहा था उसे मत जाने दे इस्लामाबाद, लेकिन आपने मेरी बात नहीं सुनी। देख लिया फिर किस तरह उसने हमारी इज्जत को दो कौड़ी का कर दिया है, और आप अब भी उसे फेवर कर रहे हैं। मुझे यकीन नहीं आ रहा आप अब भी उसके साथ हैं। करूँगा, अब भी उसे फेवर करूँगा, और जब तक सांस है तब तक करूँगा। ये सब अब्दुल्ला का किया धरा है, मेरी बेटी ऐसी नहीं है।
उन्होंने डैशबोर्ड पर पड़ा उसका मोबाइल उठा लिया। उनके हाथ कपकपा रहे थे। वो आदमी आज खुद को बूढ़ा महसूस कर रहा था। सारी ज़िंदगी का रोब तनतना झाग बन गया था।
सारा कसूर हमारा है और वो झेल रही है। उसकी शादी बलाज से मैंने करवाई थी, उससे कोई पसंद की शादी नहीं की। और शादी के बाद भी उससे क्या मिला है? न सुकून का एक दिन, न शोहर का साथ, और भरी जवानी में बेवा हो गई वो। सब कसूर हमारा है, हम सब ने उसे मजबूर किया था, और अब अब्दुल्ला सारा बदला मेरी बेटी से ले रहा है। वो ऐसी नहीं है।
बलाज की मौत ने उन्हें बुरी तरह मुतासिर किया था। अपने लिए हुए गलत फैसले यकदम वाकई गलत नज़र आने लगे थे, लेकिन वक्त गुजर चुका था। अब पछतावा हो सकता था, वापसी नहीं।
और अगर ये सब सच निकला तब तुम क्या करोगे हाकिम?
अपने बाप की सख्त इस्तफसार पे मोबाइल पे चलती उनकी उंगलियां लरज़ी, आंखों का जामिद तासुर तखलील हुआ।
अगर वो वाकई बेहया निकली तब तुम क्या करोगे? मैं मुमकिनात पे कुछ नहीं कह सकता।
वो बस कॉल मिला रहे थे। सिर्फ कॉल, उन्हें हर सूरत अब्दुल्ला से बात करनी थी। उसे किसी मज़ीद इंतहाई कदम से रोकना था। उन्हें बस किसी तरह उस बच्ची को बचा लेना था जो उनकी औलाद थी। खिलाफ तवक्को कॉल मिल गई थी। सामने कोई बड़े ही हशाश बशाश अंदाज से बात कर रहा था।
मेरी बात सुनो अब्दुल्ला, जो मसाइल हैं, जो तुम्हारे इंतकाम है, उनका ताल्लुक मुझसे है, मेरे ख़ानदान से है। जो तुम कर रहे हो किसी दुरुस्त मर्द का शेवा नहीं है। जो तुम करते रहे हो, यानी किसी की मंगेतर की शादी किसी और से करवा देना, किसी की गैरत को ललकारना, ये ठीक था।
सामने वाला फिर अब्दुल्ला सवान था। उससे नाक की हड्डी को दोनों उंगलियों के दरमियान दबाया।
वो मेरे घर की इज्जत है, मेरी बेटी है, और मेरी मंगेतर मेरी गैरत थी जिसे तुमने दो टके का मोल भी नहीं दिया। मैं माफ़ कर भी देता, लेकिन तुम्हारी बेटी ने मेरे ही घर का कमरा अपने नए शोहर के साथ चुन लिया था। अब कोई भी मर्द इतना बर्दाश्त नहीं कर सकता ना।
मुझसे भी नहीं हुआ।
उसके अल्फाज किसी अंगारे की तरह हाकिम नवाब के सीने पे लौट रहे थे। वो बार बार हाथों की मुट्ठी भींच लेते थे।
मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि तुम एफआईआर मत कटवाओ।
एफआईआर कट जाने के बाद अगर मुलजिम मुजरिम ना भी हो तो उसे ज़मानत या फिर रिहाई के लिए अदालत जाना पड़ता है और अदालतों के चक्कर किसी शरीफ घराने की औरतों के लिए ममनू समझे जाते हैं।
मैं कुछ ही घंटों में वहाँ पहुँच रहा हूँ, हम बैठकर बात करेंगे। तुम जो चाहोगे हम करेंगे। तुम लेट हो गए अब, ये मुमकिन नहीं रहा। और अगर होता तब भी मैं ऐसी कोई फेवर देने का इरादा नहीं रखता। तुम्हारी बेटी को ये सब झेलना होगा।
वो एक लम्हे को चुप से हो गए। हाकिम नवाब ने आज तक किसी के आगे सर नहीं झुकाया था, किसी के आगे मिन्नत नहीं की थी। सारी ज़िंदगी में अगर कुछ कमाया था तो वो उठी हुई गर्दन थी।
मैं मिन्नत करता हूँ तुमसे, उसे छोड़ दो। तुम जो चाहोगे मैं वो करूँगा। मुझ पे एक मेहरबानी कर दो, उसे सब में मत घसीटो।
गर्दन झुक गई, गरूर खाक हुआ। अब्दुल्ला के दिल में तस्कीन उतरी। ये अल्फाज उसके लिए मरहम की तरह दिल पे उतरे। यही बस यही तो चाहता था वो।
तुम मेरे सामने एड़ियां रगड़ो तब भी न मानूं। अच्छा है, कभी किसी दौर में तुम्हारे खानदान को भी समझ आना चाहिए जिल्लत क्या होती है।
उससे कहकर कॉल काट दी। हाकिम नवाब का बाजू बेदम हो गया। आंखें बंद करके उन्होंने गहरी सांस ली और सर को सीट की पुश्त से टिका दिया।
वकील का बंदोबस्त करवाएं अब्बा, मुझे मेरी बेटी इस कैद से बाहर चाहिए।
जायदाद, माल, दौलत पे लानत भेजकर अनाए साथ लाने वाला शख्स आज झुक गया था। औलाद माँ बाप से बड़े बड़े काम करवा लेती है। वो हर मुमकिन हल के बारे में सोच रहे थे क्योंकि उन्हें यकीन था उनकी बेटी पे इल्ज़ाम लगे हैं और अगर उन्हें मालूम हो जाए कि कुछ इल्ज़ामात में हकीकत का पहलू भी है तो वो उससे आगे नहीं सोच रहे थे। यहाँ हर सोच ख़त्म थी। दिन शौक, हंगामा खेज़ और रंज में गुजरा। दुख की एक लहर थी जिसने सारे मुल्क को अपनी लपेट में ले रखा था। वक्त कछुए की रफ्तार से गुजरा था। गंभीर महल के अंदर और बाहर लोगों का तंता बंधा रहा और उनसे मिलने वालों में सिर्फ एक शख्स था। उसके कई क्लिप्स सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे थे, जहां वो बराक के गले लगकर रोया था, जहां वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था और जहां वो थाने जा रहा था। लोगों ने उसे एक मसीहा की शक्ल दे दी थी, एक अजीम भाई जिसने अपने भाई को खो दिया था। एक गिरोह जहां सीनियर हाकिम के नाम का दुश्मन हो गया था, वहीं दूसरा गिरोह उसे डिफेंड भी कर रहा था। इस सब के दरमियान अगर कोई कुछ नहीं भूला था तो वो था मेहदी गंभीर। अब इस दुनिया में नहीं रहा। लोग उस कत्ल पे मुश्ताल थे। जगह जगह रैलियां निकाली जा रही थीं, उसके हक में नारे बुलंद हो रहे थे।
ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक और मुख्तलिफ़ ऐप्स में मेहदी गंभीर का नाम ट्रेंड कर रहा था। उसकी मनकोहा थाने में थी और उसका भाइयों जैसा कज़न सफ़ेद रंग के शलवार कमीज़ में स्याह शॉल के साथ चेहरे के तासुरात को हत्ता लामकान सपाट रखे हुए थाने में दाखिल हुआ। बाहर खड़े लोगों के हुजूम और मीडिया से बचते हुए वो अंदर आया। थाना किसी का सगा नहीं होता, मगर मौजूदा दौर का अलमिया है कि थाना उनका सगा है जिनकी जेबें भारी हैं। जिस वक्त वो थाने में दाखिल हुआ, वक्त को वहीं रोक कर मुंशी के हाथ में चाय का कप यूं ही साकिन छोड़कर, ए एस आई से कागजात का पलंदा ज़मीन पर गिरता छोड़कर, संतरी की अंगड़ाई को यूं ही खुले मुंह छोड़कर, थाने की दाईं तरफ वाली दीवार पर लगी घड़ी से कुछ छेड़खानी करके, अगर वक्त को पीछे ले जाओ। वरियाम हाथ में पोस्टमार्टम रिपोर्ट लिए अपने डेस्क की तरफ आ रहा था। उसे बैठने से कबल रिपोर्ट खोल ली। उसकी दाईं तरफ सनोबर अपनी कुर्सी खींच रही थी और बाईं तरफ वक्कार अहमद। वो तीनों इस केस पे एक साथ काम कर रहे थे। उसने रिपोर्ट खोली और पढ़ता चला गया। हर हर लफ्ज़ के साथ उसकी आंखें छोटी हो रही थीं। माथे पे लकीरों का जाल बनता जा रहा था। रिपोर्ट के मुताबिक जिस्म पूरी तरह झुलसा था, चेहरा तक शनाख्त के काबिल नहीं रहा था। दांतों के डीएनए से उसकी शनाख्त की गई और वो मेहदी गंभीर ही था। उसे डेक्स्ट्रोकार्डिया नहीं था। उसका दिल तो नॉर्मल जगह था। क्या वो लड़की झूठ बोल रही थी? हाथ, नाखून, टांगें, पैर सब झुलस गया, मगर उसके जिस्म पे पेट्रोल डालकर आग अलग से भड़काई गई थी। क्या ये प्लान का हिस्सा था या इत्तेफाक? वरियाम के जहन में मुख्तलिफ सोचें उभर रही थीं। उसे तीन गोलियां लगी थीं, दो दिल के दाएं बाएं और तीसरी दिल के बीचों बीच। वो बैल्कनी से कैसे गिरा? उसके मुतालिक लिखा था कि लाश के जूते से कुछ चिपचिपा सा मादा मौसूल हुआ है, मगर वो बालकनी से किसी के सर पे कुछ दे मारने से गिरा है। जब उसे पहली गोली लगी तब वो फिसला था और बाकी दोनों गोलियां लगने के बाद वो गिर पड़ा। ये सेकंड्स का खेल था। वो खड़ा कब हुआ? वो खड़ा कब हुआ कि कोई उसे धक्का दे सके?
लो, ये तो इतना क्लियर है, हम ख्वाह बैठे सोच रहे हैं वो गिरा कैसे होगा।
वकार जमाई रोकते हुए पीछे हुआ। मैंने लाश की हालत देखी थी, वो पाँच छः घंटे पहले जली हुई लाश लगती थी। और अगर मैं गलत भी हूँ तब भी जहाँ वो गिरा था वहाँ लगने वाली आग इतनी तेज़ नहीं थी कि इतनी बुरी तरह जल जाए कि शनाख्त के काबिल भी ना रहे। स्नोबर ने बेजारी से फाइल एक तरफ हटाई। ये सब ठीक नहीं है। एक आदमी जलकर खाक हो जाता है, घड़ी और कफलिंग्स रह जाते हैं। कैसे? वरियाम बागोर पोस्टमार्टम रिपोर्ट बनाने वाले डॉक्टर का नाम पढ़ रहा था। इब्राहिम सरहदी, शनाया का भाई।
ये आदमी बिक सकता है या नहीं?
आज तक नहीं बिका वरियाम। अपने काम के साथ जुनून की हद तक सच्चा है और मेहदी के साथ तो इसके अच्छे ताल्लुकात थे। ये वही मेहदी है जिसके साथ इब्राहिम की बहन का स्कैंडल सामने आया था। वो बहन का मैनेजर भी है। सोबर दरमियान में बोली, police अफसर को कुछ खटक जाए तो सिर्फ केस में नहीं गले और ज़िंदगी में भी खटकता है।
पाकिस्तान में पोस्टमार्टम रिपोर्ट बदल देना इतना मुश्किल काम तो नहीं है। police वाले के लिए एक मुजरिम को पहचान पाना भी मुश्किल काम नहीं है, है ना?
वरियाम हन्नूस रिपोर्ट पर नज़रें जमाए हुए था।
मुझे ये लड़की सब कुछ लगती है, कातिल नहीं। हमारे लगने से क्या होता है? ये सीधा सीधा ओपन एंड शट केस है। हम फजूल में इस पर मेहनत कर रहे हैं। मारो उस लड़की को दो थप्पड़, सारा कुछ उगल देगी। तुमसे नहीं होता, मेरे हवाले करो।
वकार कोफ से बोला।
एक काम करो तुम।
वकार पर लानत भेजते हुए उसे स्नोबर से कहा।
चेक करो शनाया और मेहदी के स्कैंडल के बाद उन दोनों के ताल्लुकात का क्या हुआ, और इब्राहिम के फ़ोन कॉल्स चेक करवाओ। इसके अलावा पता कराओ दो से तीन दिन में किससे मिला है। दो से तीन माह।
वकार चमक कर बोला।
ऐसे कत्ल यूं ही नींद से उठ करने के बाद नहीं होते। ये किसी सीरियल किलर का काम नहीं है, झोल बहुत है। कोई नौसिखिया है जो सिर्फ पैसे के दम पे काम कर रहा है या फिर उसे प्रॉपर प्लान बनाने का वक्त नहीं मिला।
वो रिपोर्ट के कागजात समेटते हुए उठ खड़ा हुआ।
इसके प्रिंट आउट्स मीडिया को दे दो। और लड़की के घर वाले आए या नहीं? रास्ते में हैं, अभी आने वाले हैं। कैस गंभीर लड़की से मिलना चाहता है।
वकार ने इतला दी।
उससे कहो थाना ज़मान गंभीर की जागीर में नहीं आता।
वो बिगड़ कर बोला, हमें सख्ती करनी होगी सर, ऊपर से बहुत प्रेशर है। स्नोबर की बात पर वो सर हिलाते हुए एक बार फिर तफ्तीशी कमरे के अंदर था। वो कुर्सी पर सर रखे ऊँघ रही थी। सूली पे भी नींद आना यकीनन एक मुहावरा नहीं था। वरियाम के हाथ में बल्ब था। वो आगे आया, होल्डर में बल्ब लगाया और कमरे से बाहर हाँक लगाई।
बटन दबाओ यहाँ का।
वो हलक के बल चीख कर बोला था, मगर उसकी हैरत की इंतहा तक न रही जब वो उस पर ध्यान दिए बगैर सोती रही।
पानी भी लेकर आओ।
वो एक बार फिर चीखा, बल्ब को फिक्स किया, बाहर से बटन दबा गया। क्या बल्ब जल उठा था। वरियाम ने वहीं फरीदा को बुलाया। वो अंदर आई, उसके हाथ में पानी का जग था। वरियाम के इशारे पे उसे सारे का सारा पानी सीनिया के सर पे उंडेला। वो हड़बड़ा कर उठ बैठी और मदहोश निगाहों से आसपास देखा। वरियाम उसके सामने खड़ा गर्दन स्ट्रेच कर रहा था। फरीदा उसकी दाईं तरफ खड़ी थी। वो दोनों नॉर्मल थे या पागल।
तुम्हारे बाप की हवेली नहीं, थाना है ये मेरा। कुछ वक्त मुझ नाचीज को भी दे दे मलका।
वो कुर्सी खींच कर बैठा। सीनिया चंद लम्हे गायब दिमागी से उसे देखती रही। उसके बाजू में जलन थी। हल्क सूख कर कांटा हो चुका था। पानी, मुझे पानी चाहिए।
मिनरल वाटर या सादा पानी, हुक्म करें। आपके बाप ने तो यहाँ मुलाजिम रखा है मुझे।
उसके लहजे में कड़वाहट बरकरार रही। जीनिया थकान ज़दा निगाहें उठाकर उसे देखा। वो शिकस्त खुर्दा लगती थी। मुझे प्यास लगी है, प्लीज़। वरियाम ने इशारा किया। फरीदा पानी ले आई। जीनिया की तरफ बढ़ा की बजाय उससे पानी का गिलास वरियाम के आगे रखा।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी है। तुम्हारी मन घड़त kahaniyan झूठ थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहती है कि उसका दिल हर नॉर्मल इंसान की तरह बाएं तरफ था। उसे तीन गोलियां लगी, जिनमें से एक दिल पे लगी। उसका पैर फिसला और वो एक छोटी सी बालकनी से बाहर गिरा। वहां आग लग चुकी थी, जलकर मर गया खल्लास। अब आगे।
वो दोनों हाथ मेज़ पे रखे आगे को झुका।
जिन दो आदमियों को तुमने बैग में कुछ लेकर जाते हुए देखा ना, नाकाबंदी में पकड़े गए वो।
वरयाम ने मोबाइल खोलकर उसके सामने रखा। वहाँ एक तस्वीर थी जिसमें दो लोग खड़े थे।
ये हैं वो दोनों लोग जो पूल साइड साफ करने आए थे। मज़ीद तफसीलात लेने पे मालूम हुआ है जब तुम वहाँ पहुँची उसके कुछ मिनट बाद तुमने उन्हें जाते हुए देखा। अब ये मत कहना कि तुमने नहीं देखा। वो दोनों तुम्हारे जहन में रहे और अंदर जाकर जब तुम बेहोश हुई तब तुम्हारे जहन ने कहानी गढ़ ली।
ये वो क्या कह रहा था जीनिया नहीं सुन रही थी। उसका दिमाग साएँ साएँ कर रहा था। हाँ ये दोनों वही थे, मगर वो कहाँ था जिससे उसके सर पे कुछ दे मारा था? वो वाकई था या वो फ़र्ज़ करने लगी थी? उससे कभी चीज़ें फ़र्ज़ नहीं की थी, फिर अब क्यों?
मैं आखिरी बार शराफत से पूछ रहा हूँ, सच सच बताओ तुम्हारे साथ कौन कौन शामिल रहा है? कत्ल कैसे करवाया?
वो नहीं मरा। वरयाम ने पानी का गिलास पूरी कुव्वत से ज़मीन पर दे मारा। उसकी आंखें एक मिनट के अंदर अंदर तब्दील हुई।
तुम मुझे नहीं बताओगी क्या हुआ है और क्या नहीं। जो मैं कह रहा हूँ वो सुनोगी। कौन कौन शामिल था तुम्हारे साथ? क्यों कत्ल किया?
वो बुलंद आवाज़ से पूछ रहा था। मैंने कुछ नहीं किया, प्लीज़। क्या मुझे पानी?
तुम्हारी माँ का थाना है।
उससे मुट्ठी ज़ोर से मेज़ पे मारी। वो सहम कर पीछे हुई।
तुम्हारे बाप ने नौकर नहीं रखा यहाँ। सरेआम दो दो भाइयों के साथ एक वक्त पे चक्कर चला रही हो। एक भाई से पैसे खाती रही हो और दूसरे को अल्लाह जाने किन किन आसरों में रखा था, और यहाँ ड्रामा रचा रही हो, यहाँ मासूमियत के ढकोसले करती हो।
वो बाजू अपने गिर्द बांधे आंखें ज़ोर से मेजे कपकपा रही थी। वरयाम बेग की बुलंद आवाज़ से उसे खौफज़दा किया था।
शराफत से पूछ रहा हूँ, बेहद तमीज़ और एहतराम से। अगर तुमने इस बार अपना मुंह नहीं खोला तो फिर फरीदा के हाथ बात करेंगे।
सख्ती से कहते हुए उसने फरीदा को इशारा किया। वो आगे आई, हाथ में पकड़े डंडे से सीनिया के जुड़े हुए बाजू एक झटके से अलग किए और उसका चेहरा कुत्ती से पकड़कर ऊपर उठाया। उसका हाथ सख्त था, उसका लम्स भी सख्त। ना तुम्हारा आशिक है यहाँ और ना वो शोहर
जिसके कत्ल में तुम शामिल रही हो। इससे बेहतर है ताउन करो, साहब बहुत गुस्से वाला है।
उसका अंदाज सख्त, लहजा कदरे नरम था। सीनिया चंद पल के लिए आंखों से उसे देखती रही। पानी चाहिए प्लीज़।
जाओ, इस जहन्नुम की मारी औरत को पानी ला कर दो।
वो खौफ से बोला। फरीदा सर हिलाती हुई चली गई। वापस आई तो उसके हाथ में पानी का जग था। उसे पानी सीनिया को दिया। वो पहला गिलास गटागट पी गई, फिर दूसरा और फिर तीसरा। फिर वरयाम ने देखा वो हथेली में थोड़ा पानी भरकर चेहरे पे मार रही थी, शॉल से चेहरा साफ करते हुए। अब कि उससे वरयाम को देखा तो वो कुछ कुछ संभली हुई लग रही थी। उसकी मुतवरम सुर्ख आंखें, वो एक बार फिर उसका यकीन करने लगा।
अब बताओ, क्या मसला था तुम दोनों के दरमियान? किसने तुमसे ये काम करवाया? कौन कौन तुम्हारे साथ शामिल है?
वो कंपोज अंदाज से पूछ रहा था। अंदाज़ा लगाना मुश्किल था। कुछ वक्त कबल उसे वाकई गुस्सा आया था या ड्रामा था।
ये आखिरी दफ़ा नरमी से बात की है, अगली बार बहुत बुरी तरह पेश आऊँगा।
हालांकि तुम्हें ये इख्तियार नहीं है। अल्फाज तोड़ तोड़ कर अदा किए। मुझ पे कोई एफ आई आर नहीं है। तुम मेरे तफ्तीशी अफसर नहीं हो। तुम्हें अदालत की तरफ से रिमांड नहीं मिला। तुम मुझ पे तशद्दुद नहीं कर सकते। वरियाम ने उसे यूं देखा जैसे कह रहा हो, रस्सी जल गई, बल नहीं गया।
अब एक कातला मुझे कानून सिखाएगी।
मुस्तकबिल की सी एस एस अफसर। उसके लहजे में लर्जिश थी मगर गर्दन अकड़ा रखी थी। खौफ था मगर उससे खुद पे हावी होने नहीं दिया। मैंने जितना सच तुमसे यहाँ कहा है उतना आज तक ज़िंदगी में कभी नहीं कहा, लेकिन तुम मेरा यकीन नहीं करना चाहते।
ठीक है, मैं कर लेता हूँ तुम्हारा यकीन। तो मुझे ये बताओ, कोई आदमी तुम्हें ग्रीन कार्ड क्यों दिलवा रहा है? कोई तुम्हारे लिए लंदन जैसे शहर में फ्लैट ले रहा है और तुम्हारे लिए डेढ़ करोड़ खर्च कर रहा है, तुम्हें गाड़ी दिलवा रहा है, तुम पर हर तरह से पैसा लुटा रहा है। कोई एक मर्द किसी औरत के पीछे अकल से इतना पैदल कैसे हो सकता है?
जीनिया ने चेहरे पे हाथ फेरा, वहाँ आसुर्दगी थी। शोहर है वो मेरा, वो मुझे महफूज कर रहा था। गरीब होता तो किसी और तरीके से करता, अमीर है इससे मुख्तलिफ तरीक़ाकार है। किसी भी शोहर को अपनी बीवी के ऊपर पैसा खर्च करने की लॉजिक भी चाहिए होता है। वरियाम ने नोट किया, उससे मेहदी के लिए एक बार भी था इस्तेमाल नहीं किया था, मगर वो फिर भी उससे मायूस हुआ था।
तुम्हारी सारी गुफ्तगू में मोहब्बत, शोहर का एहसास है और ये सबसे बड़ी बकवास है। तुम्हारे पास वो अल्फाज नहीं है जो उसके पास थे। मौजूदा दौर के खूबसूरत अल्फाज, गोल्ड डिगर, इंतकाम, बेवफाई, पैसा, लालच। उसके पास हर वो लफ्ज़ है जो आजकल इंसान के आसपास है और तुम्हारे पास वो है जो रेयर है। तुमसे कोई रिलेट नहीं कर सकता, कोई तुम्हारा यकीन नहीं कर सकता।
उससे कमरे से बाहर देखा, कैस गंभीर थाने में दाखिल हो चुका था।
मुझसे ये मत कहो कि मैं तुम्हारा यकीन नहीं करता। सच ये है कि तुम्हें मुझे कायल करना नहीं आया। उसे वापस लाओ जिससे कैस गंभीर मरूब हुआ था।
वो उठ खड़ा हुआ। उसके सख्त लहजे में भी सीनिया को कुछ नरमी महसूस हुई थी। उसकी तनबीह में भी कोई हिदायत थी। तफ्तीशी कमरे से वरियाम के साथ बाहर आओ तो बाहर तारी जुमूद टूट चुका था। हर शख्स दोबारा काम करने लगा था। मेज़ के एक तरफ कैस गंभीर था और दूसरी तरफ वरियाम बेग। मुआशरे के दो ताकतवर और मर्द आमने सामने थे। सर्द जंग छिड़ चुकी थी। ये महज आगाज़ था, इख्तिताम काफ़ी दूर था। थाने का सारा अमला यकदम चाको चौबंद हो गया था। हर कोई उसके आगे पीछे घूम रहा था, सवाए वरियाम बेग के जो चुभती आंखों से उसे देख रहा था। वो सिस्टम की उस स्याह बाब के मुतल्लिक राय नहीं देता था, मगर उसकी आंखें बहुत कुछ कहती थीं। वो चुप था, इसका मतलब ये नहीं था कि उसे बोलना नहीं आता था।
एफ आई आर कटवानी है वरियाम साहब।
वो हर एक को नज़रअंदाज करता उसकी आंखों में आंखें डालते हुए बोला। उसकी तैयारी मखसूर कुन खुशबू कहीं से लगता था कि कल रात उसका भाई कत्ल हुआ है।
लिखवाइए गंभीर साहब, शौक से लिखवाइए।
मैं थाने का अफसर हूँ, सिपाही नहीं, जिसका काम है वो कर देगा। लेकिन फारूकी साहब ने कहा था कि आप मेरी रहनुमाई करेंगे। कोई बात नहीं, मैं उन्हें कॉल कर देता हूँ कि आप अफसर हैं, सिपाही नहीं।
वरियाम ने बामुश्किल गुस्सा ज़ब्त किया और आगे बढ़ाया।
नहीं, कॉल की क्या ज़रूरत है? मैं भूल गया था कि आप वही मासूम इंसान हैं जिसे गन्स पकड़ना भी नहीं आता। एफआईआर के मुतल्लिक फिर क्या ही मालूम होगा।
वो आगे आया, टांग पे टांग चढ़ाकर एक कुर्सी पे बैठा। उसकी दूसरी तरफ कैस बैठा था। एफआईआर लिखी गई, जिसमें बयान के मुताबिक था साथ था। वो चुपचाप लिखवाता रहा। अमीरों के फेंके रुपयों ने कानून को दीमक बनकर चाटा था। एफआईआर लिखवा कर उससे मेज़ से चाबियाँ उठाई और बाहर निकल गया। वो मज़ीद उसका चेहरा नहीं देख सकता था। उसके खून में उबाल उठ रहे थे। कैस पुरसुकून सा उसे जाते हुए देखता रहा। उसके जाने के बाद उसे थानेदार से दरख्वास्त की गई कि उसे सीनियर हाकिम से मिलवा दिया जाए। गरीब आवाम के लिए शायद कोई मुख्तलिफ असूल होता, मगर इस मुल्क में अमीर लाडली औलाद तसव्वुर किया जाता है। चंद मिनट बाद वो सीनियर हाकिम के ऐन सामने कुर्सी खींच कर बैठ रहा था। गर्दन वैसे ही उठी हुई, चेहरे पे क्रोफर और रोब वैसा ही। जीनिया हाकिम उससे हार गई थी, उसे और क्या चाहिए था? वो उसे जलील कर चुका। अब कम अज़ कम वो उसके सामने गर्दन उठाने की जुर्रत नहीं कर सकती थी। वो चंद पल खामोशी से एक दूसरे को देखते रहे। दोनों के दरमियान लफ्ज़ों का कोई तबादला नहीं हुआ। एक लंबी खामोशी थी जो उनके दरमियान बोलती रही। वो बस उसे देख रहा था। उसी गर्दन पे हराशें देख उसने बेख्तियार अपनी मुट्ठी भींच ली। उसे खुद पे गुस्सा आने लगा। वो अपनी जगह से उठा और उसके सामने मेज़ पर आकर बैठा। बल्ब की चुभती रोशनी उसकी पीठ ने रोक ली थी।
ये रोशनी चुभ रही है।
नरमी से पूछा। सीनियर ने कोई जवाब नहीं दिया, बस ज़ख्मी निगाहों से उसे देखती रही। कैसे झुककर उसके माथे के ज़ख्म को छुआ। सीनियर ने कराहत से उसका हाथ झटका। कैसे वही हाथ अपने हाथ में लिया और उसे मरोड़ा। उसकी आंखें पानी से भरने लगी। कैस अब उसकी गर्दन पे लगे ज़ख्म को छू कर देख रहा था। गले में गिल्टी ऊपर का मातूम हुई।
मुझे गुस्सा आ गया था। देखो कितनी बड़ी चोट लग गई, दर्द हो रहा है।
उसका हाथ छोड़कर उसका चेहरा हाथों में भरा। जीनिया ने एक बार फिर उसे झटका।
तुमसे जितनी दफ़ा मोहब्बत से बात करता हूँ तुम उतनी दफ़ा मुझे झटकती हो। कभी सोचा है मुझे कितना बुरा लगता होगा?
मुझसे दूर हो जाओ कैस, मुझे तुमसे घिन आ रही है।
मुझे भी तुम पे प्यार नहीं आ रहा। हजार मर्दों के बीच थाने में रात गुजार चुकी हूँ, कम अज कम अब तुम पे प्यार नहीं आ सकता।
उठकर उसकी दाईं तरफ कुर्सी खींच कर बैठा। अगले चंद लम्हे एक बार फिर खामोशी में गुजरे। खुश क्यों नहीं हो तुम? उससे कैस को देखते हुए धीरे से पूछा। उसे दूर भेज दिया, मेरे लिए जिल्लत के दरवाजे खोल दिए, फिर भी तुम खुश क्यों नहीं हो?
तुम्हारी गर्दन क्यों नहीं झुकी? ये रोब किस चीज़ का है? लोग तुम्हारे चेहरे पे थूकना चाहते हैं, फिर क्या है जिससे तुम्हें इतना पुरसुकून रखा है?
वो शायद उलझन का शिकार था।
मैं बहुत खौफजदा हूँ। उससे हथकड़ी वाले हाथ मेज़ पे रखे। सुर्ख नील पेंट लगी उसकी उंगलियाँ लर्ज़ रही थी। देखो, मेरे हाथ भी कांप रहे हैं। मैं यहाँ रहकर मरना जाना चाहती हूँ, लेकिन बाहर नहीं निकलना चाहती। लेकिन तुम वो इंसान नहीं हो जिसके आगे मैं अपना खौफ रखूँ। लोग मुझ पे थूकना चाहते हैं, मैं तुम पे थूकती हूँ, तुम्हारी मौजूदगी पे थूकती हूँ। कोई जूता था जो भिगो कर कैस के मुंह पर मार दिया गया था, मगर असर ना हुआ। कैस ने तंज़िया नज़रों से उसे देखा।
अब भी वक्त है, उस पर दस्तबरदारी दो, मैं तुम्हें हर तरह की ज़िल्लत से बचा लूँगा।
तुम्हारी बहुत बुरी आदत है अब्दुल्ला। तुम्हें लगता है तुम प्रिटेंड करोगे और सब कुछ सच लगेगा, लेकिन तुम हकीकत से वाकिफ़ होते हो, फिर भी तुम वही करते हो जो तुम चाहते हो। तुम जानते हो यहाँ से निकल कर मेरे लिए सब हो सकता है, ज़िंदगी नहीं। ना चाहते हुए भी उसकी आंखें छलक पड़ी। खौफ, ज़िल्लत, बेबसी, तकलीफ़, उसे बायक वक्त बहुत कुछ महसूस हो रहा था। यहाँ से निकल कर, यहाँ से निकल कर मुझे गैरत के नाम पे कत्ल किया जाएगा, क्योंकि मैं वो हूँ जिसने ख़ानदान की इज़्ज़त ख़राब की। मैं इस वक्त इतनी खौफज़दा हूँ कि मैं तुमसे मिन्नत करना चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालो, या शायद ये कि मुझे यहाँ से मत निकालो। उसने चेहरा हाथों में गिरा लिया। रोते हुए उसका पूरा वजूद हिचकोले खाने लगा। मुझे यहाँ नहीं रहना, इट्स स्केरी। मुझे बाहर भी नहीं जाना। ये तुमने क्या कर दिया अब्दुल्ला? अब्दुल्ला ज़मान उसे रोते हुए देख रहा था। बेहद सुकून से, आराम से उसका झुलसा हुआ बाजू देख रहा था। उसकी गर्दन पे पड़े निशान भी और चेहरे पे कुछ निशान भी थे। हर उस तकलीफ़ का अज़ाला हो रहा था जो उससे मिली थी। इतना तो डिज़र्व करती थी वो।
कोई और वक्त होता तो शायद मैं तुम्हें ना रोने देता, लेकिन तुमने गलती की है और इस वक्त तुम्हें रोते हुए देखकर मुझे बहुत सुकून मिल रहा है।
बाजू सीने पे बांधे संजीदगी से बताया।
मैं तुम्हें इससे भी ज़्यादा तकलीफ़ दूंगा।
वो सफाकी से बोला।
तुम्हें बहुत शौक था लोग तुम्हें देखें, तुम्हें सुने। कल पूरी कचहरी तुम्हें देखेगी, बल्कि इस वक्त भी सारा पाकिस्तान तुम्हें देख रहा है। तुम्हें मुकाम चाहिए था ना?
ठंडे लहजे में कहते वो आगे हुआ। कांटदार निगाहें ज़ीनिया के वजूद पे जमाए रखी।
ज़िल्लत के मामले में तुम्हारा मुकाम सबसे ऊंचा होगा।
उसने चेहरा उठाकर कैस को देखा।